रावण के रोल के लिए Yash को बताया जा रहा है, लेकिन और इसका हाल आदि पुरुष। Ranbir Kapoor एनिमल मूवी के बाद अपने ड्रीम प्रोजेक्ट के लिए पूरी तरह तैयार है। वो nitesh Tiwari के साथ Ramayan बनाने वाले हैं, जिसके लिए वो अभी फिटनेस ट्रेनिंग ले रहे हैं, जिसकी वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही है। और nitesh Tiwari ने भी इस फिल्म की शूटिंग शुरू कर दी है, जिसके लिखित फोटो को देख सकते हैं, जिसमें lara dutta दिख रही हैं, जो शायद कैकई का रोल प्ले कर सकती है। और वही इस फोटो में अरुण गोविल जी दिख रहे हैं, जो दशरथ जी का रोल प्ले करने वाले हैं। और इसका हाल आदि पुरुष के जैसे ना हो जाए, इसके लिए मेकर्स बिल्कुल भी VFX और CGI पर ज्यादा निर्भर नहीं रहने वाले हैं। मेकर्स इसे रामानंद सागर के Ramayan की तरह बनाने वाले हैं, इसीलिए तो अरुण गोविल को भी कास्ट किया गया है, जिसमें जितना ज़रूरत होगा उतना ही VFX और CGI का इस्तेमाल किया जाएगा। इस Ramayan सीरीज में Ranbir Kapoor के अलावा Sai Pallavi मां सीता का रोल प्ले करने वाले हैं और लक्ष्मण का रोल रवि दुबे करने वाले हैं। और वही रावण के रोल के लिए Yash को बताया जा रहा है। लेकिन कुछ मीडिया रिपोर्ट की माने तो उन्होंने इस रोल को अब मना कर दिया है और वह इस फिल्म के सिर्फ को प्रोड्यूसर होंगे, मतलब पैसा तो लगाएंगे पर फिल्म में रावण नहीं बनेंगे। और एक रिपोर्ट ये भी आ रही है कि ऋतिक रोशन इस फिल्म में भगवान शिव के कैरेक्टर प्ले कर सकते हैं। और भी बहुत से कास्ट को फाइनल कर लिया गया है, जो रामनवमी यानी 17 अप्रैल को पता चलेगा। वही मूवी बहुत अच्छी बनने वाली है, क्योंकि इसे रामानंद सागर के Ramayan की तरह बनाने वाले हैं और वो भी ओम रावत,
Sorry, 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 sorry.
Nitesh Tiwari जैसे डायरेक्टर जिसने दंगल, छिछोरे जैसी बेहतरीन फिल्में बनाई हैं। अब 17 अप्रैल को देखते हैं कि इस मूवी से रिलेटेड क्या अपडेट आती हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।